तो आखिर Congress Partition के लिए क्यों माने? पहला पॉइंट है कि संप्रदायवाद से लड़ने में Congress फेल हो गई। Congress ने दो काम किया जो उसका मोटो था, जो उसका उद्देश्य था आजादी से पहले। पहला था कि राष्ट्रीय जागरूकता फैलाना, चप्पे चप्पे में जागरूकता फैलाना, जिसमें कि वो सफल हुई। लेकिन दूसरा पॉइंट था क्या कि सभी वर्गों में राष्ट्रीयता की भावना जागृत करना, एक संगठित, एक मजबूत राष्ट्र के प्रति, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, दलित हो, वहां पर Congress फेल हो गई। और यह जो मुस्लिम संप्रदायवाद था तो वहां पर Congress बुरी तरह से फेल हो गई। कैसे फेल हो गई? आपने देखा होगा कि 1946 का इलेक्शन हुआ, 1937 का भी इलेक्शन हुआ। 1937 के इलेक्शन में Congress को 7 राज्यों में पूर्ण बहुमत मिला और 2 राज्यों में उसने क्या किया, दूसरे पार्टियों से मिलकर के सरकार बनाई। तो कुल 11 में से 9 राज्यों में उसकी सरकार थी। लेकिन जब सेकंड वर्ल्ड वार हुआ उन्नीस सौ उनचालीस में, तो Congress ने कहा कि आपने हमसे बिना पूछे हुए हमारे सारे फौजों को, जवानों को आपने जो है ना उसमें झोंक दिया, हिंदुस्तानी लोगों को, ये गलत काम किया आपने। पहले आपको हमसे परमिशन लेना चाहिए था। हमें सेकंड वर्ल्ड वार से क्या लेना देना, हम तो खुद गुलाम हैं। लेकिन अंग्रेज ने उनकी बात नहीं मानी। तो दोस्तों इसका परिणाम क्या हुआ कि करीब 25 लाख भारतीय सैनिक सेकंड वर्ल्ड वार में ब्रिटिश फौज की तरफ से लड़ी। इसके खिलाफ में हिटलर और मुसोलिनी के खिलाफ में, अलग-अलग जगहों पर। और इससे व्यथित होकर के Congress ने उन्नीस सौ उनचालीस में क्या किया, इस्तीफा दे दिया। जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थे वो इस्तीफा दे दिया। और ये सरकार कितने दिन तक चली Congress की? 27 महीने तक। जिस दिन Congress ने इस्तीफा दिया उस दिन मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया, डे ऑफ डिलीवरेंस। क्यों? कि 1937 के इलेक्शन में वह बुरी तरह से पराजित हुए थे। लेकिन उन्नीस सौ उनचालीस में जब Congress के गवर्नमेंट ने इस्तीफा दे दिया राज्यों से, तो उसके बाद क्या हुआ, मुस्लिम लीग के लिए यह पूरा इलाका, पूरा फील्ड जो है ओपन हो गया। और उसके रिजल्ट क्या हुए, 1940 में लाहौर डिक्लेरेशन के द्वारा मुस्लिम लीग ने एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें उन्होंने कहा कि pakistan, इसको कहते हैं pakistan डिक्लेरेशन भी कहते हैं, और उन्होंने एक सेपरेट कंट्री, देश की मांग किया पहली बार।